हेलो गाइज, आज इस वीडियो में जानेंगे utsarjan यानी excretion. utsarjan ang kaun kaun hai, क्या क्या utsarjan hota hai और utsarjan kyon karate hain, सब कुछ जानते हैं। utsarjan excretion, मानव, जानवर, पंछी, कीड़े मकोड़े, धरती का कोई भी जीव, सबके अंदर गंदगी होता है और वो गंदगी को निकालना बहुत ज़रूरी होता है और गंदे पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना ही utsarjan कहलाता है। ठीक है। utsarjan ang kaun kaun hai? मानव का मुख्य utsarjan अंग वृक्क होता है यानी किडनी होता है और दो वृक्क होते हैं और दो मूत्रवाहिनियाँ, एक मूत्राशय और एक मूत्र मार्ग होता है। ठीक है। इसी के साथ साथ फेफड़े, यकृत एवं त्वचा भी गंदे पदार्थ को उत्सर्जित करते हैं। अब समझते हैं क्या क्या utsarjan hota hai. पसीना, मूत्र, मलाशय, कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया, यूरिक अम्ल तथा कुछ अन्य नाइट्रोजन के यौगिक निकलते हैं। अब समझते हैं utsarjan kyon karate hain. तो हमारे शरीर में विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप अनेक हानिकारक या यूं कहें तो अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं। इन पदार्थों को इकट्ठा होने से हमारे शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इन पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना आवश्यक है, इसीलिए मनुष्य में utsarjan क्रिया आवश्यक है। मनुष्य ही नहीं, धरती के कोई भी जीव है ना, तो सबके अंदर utsarjan होता ही होता है। अगर utsarjan नहीं होगा तो खुद ही खुद मर जाएंगे। ठीक है। I hope इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है क्लियरली आपको आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।